नमस्कार साथियों, मैं अंतर्राष्ट्रीय लेखक और motivational speaker doctor Ujjwal Patni बोल रहा हूं। सबसे पहले मोबाइल ऐप उज्जवल पाटनी को डाउनलोड करके उज्जवल पाटनी शो को जो आपने अपार लोकप्रियता दिलाई है उसके लिए मैं आपका हृदय से धन्यवाद करता हूं। आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर मैं अपनी बात रखने जा रहा हूं, the hour of power, power का एक घंटा। साथियों, हमारा एक लोकप्रिय प्रोग्राम है वीआईपी। उस प्रोग्राम में हम लोग 60-70 आदतें ग्लोबल अचीवर्स की शेयर करते हैं। दुनिया के बड़े-बड़े लोग अपनी कौन सी एक आदत के दम पर सफल हुए हैं। पार्टिसिपेंट सवेरे 10 बजे घुसते हैं, पूरा दिन मेरे साथ बिताते हैं, रात को भी 12-1 बजे तक मेरे साथ रहते हैं, फिर सुबह 5 बजे वापस सेशन चालू हो जाता है। ये एक रेसिडेंशियल प्रोग्राम है। और अगले दिन शाम को 6-7 बजे मैं उनको विदा करता हूँ। जब मैं उनको विदा करता हूँ तो मैं उनको आग्रह करता हूँ कि जो 60-70 आदतें मैंने शेयर की है उसमें से 5 या 10 आदतों की शपथ लेके बाहर निकले। लोग कहते हैं उनका जीवन बदल गया। उन जीवन बदलने वाली क्रांतिकारी आदतों में से एक आदत यहां पर मैं शेयर करने जा रहा हूं, जो कि महान लेखक जैक कैनफील्ड की है, THE HOUR OF POWER. एक शक्तिशाली घंटा शक्ति से भरा हुआ। साथियों, हर दिन पूरा दिन नियंत्रित करना संभव नहीं होता। दिन में बहुत सारे काम ऐसे आते हैं जो हमारे नियंत्रण में नहीं होते हैं, जो इमरजेंसी होते हैं, जो हमारा स्केड्यूल गड़बड़ा देते हैं, जो हमारी प्लानिंग को गड़बड़ा देते हैं और हमको उन कामों के हिसाब से चलना पड़ता है। लेकिन सुबह आपकी होती है, अक्सर सुबह हमारी होती है। उस सुबह यदि एक घंटा आपने क्रांतिकारी ढंग से बिता दिया तो जीवन में आपको ऊंचाई हासिल करने से, जीवन में आपको प्रतिष्ठा हासिल करने से, जीवन में आपको समृद्धि हासिल करने से कोई नहीं रोक सकता। एन आवर ऑफ पावर का मतलब है एक घंटा शक्ति से भरा। एक घंटे को 3 हिस्से में बांटिए, तीन बीस-बीस मिनट के हिस्से। सुबह कोई भी टाइम चुरा लीजिए, सुबह 6 से 7 बजे, 7 से 8 बजे, जो भी आपको सहूलियत हो। और यदि आप मॉर्निंग प्लेयर ना हो, सुबह सुबह ना उठते हो, तो लेट नाइट चुरा लीजिए, लेकिन बहाने मत बनाइए। एक घंटे जिंदगी का चुराइए और उसमें 3 काम करिए। पहला 20 मिनट मेडिटेशन और विजुअलाइजेशन। साथियों, जब तक हमारा भीतर पर नियंत्रण नहीं होगा, हमारा बाहर पर नियंत्रण नहीं होगा। जब तक हम लोग भीतर से शांत होना नहीं सीखेंगे, तब तक हम लोग जिंदगी में उपलब्धियों पाने के लिए फोकस करना नहीं सीखेंगे। तो 20 मिनट मेडिटेशन में बिताइए, शांत होकर ध्यान से अपनी अंतरात्मा पर फोकस करते हुए, अपनी सांसों पर फोकस करते हुए 20 मिनट मेडिटेशन। उस मेडिटेशन के दौरान विजुअलाइज करने की कोशिश कीजिए जो आप जिंदगी में पाना चाहते हैं, जहां आप पहुंचना चाहते हैं। आप आश्चर्यचकित हो जाएंगे क्योंकि कई चीजें जो आप पाना चाहते हैं अचानक ही जीवन में उनके लिए रास्ता निकलना शुरू हो जाएगा। तो पहला 20 मिनट मेडिटेशन और विजुअलाइजेशन के लिए, दूसरा 20 मिनट एक्सरसाइज के लिए। यदि आप ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं तो बहुत ही शानदार बात है। हेल्थ इज वेल्थ, हम सब ने सुना है, मानते बहुत कम लोग हैं। यदि आप बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं, यदि आप शरीर के प्रति सजग और कॉन्शियस हैं तो आप शुभकामनाओं के पात्र हैं। लेकिन यदि आप नहीं करते हैं तो कम से कम 20 मिनट की एक ब्रिस्क वॉक जरूर कीजिए। फास्ट वॉकिंग या जॉगिंग, 20 मिनट की एक तगड़ी एक्सरसाइज जरूर कीजिए कि उन 20 मिनट में आप पसीने से लथपथ हो जाएं। और जब आप रिसर्चें पढ़ेंगे तो आप पाएंगे कि हर दिन सिर्फ 20 मिनट भी जो व्यक्ति शरीर के लिए दे देता है वो जीवन में काफ़ी लंबे समय तक निरोग रहता है। तो पहला 20 मिनट मेडिटेशन और विजुअलाइजेशन के लिए, दूसरा 20 मिनट आपकी एक्सरसाइज के लिए, और तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट 20 मिनट आप यूज कर सकते हैं बुक्स रीडिंग और सीडी सुनने के लिए। साथियों, जिस प्रकार शरीर के सौंदर्य के लिए, शरीर के मेंटेनेंस के लिए हम लोग लगातार जतन करते हैं, उसी प्रकार इस 4 इंच के दिमाग के लिए, जिससे सारी समृद्धि पैदा होती है, इसके लिए भी हमको जतन करना पड़ेगा। साथियों, 20 मिनट कोई ऑटोबायोग्राफी पढ़िए और कुछ ना कर सके तो सीडी सुनिए। आप 20 मिनट एक्सरसाइज का और 20 मिनट ये मिला के ऐसा भी कर सकते हैं कि एक्सरसाइज भी चलती रहे और उसी वक्त आपके कान में एक ईयर पैड, ईयरफोन कुछ भी लगा रहे, जिससे कि आप वो 20 मिनट भी लर्निंग कर सकें। सोचिए, सुबह सुबह यदि आप अचीवर्स की बातें सुन लें, कितने लोग मुझे कहते हैं, पाटनी सर आपकी बिजनेस की सीडी सुन के बहुत से रास्ते खुल गए, आपकी श्रद्धांजलि दो सफलता लो सीडी सुन के जीवन जीने का मकसद आ गया, शानदार जीवन के लिए 30 मिनट सुन के जिंदगी जीने का रास्ता आ गया। ये सब वो लोग हैं जो अपनी मॉर्निंग वॉक में सीडी सुनते हैं, ये सब वो लोग हैं जो अपनी कार में सीडीज प्ले करते हैं। मैं सिर्फ 20 मिनट मांग रहा हूं आपसे, आपकी जिंदगी के लिए। इन 20 मिनट में खुद को अपग्रेड कीजिए, because if you are not upgrading you are downgrading. यदि आप बेहतर नहीं बन रहे हैं तो आप कमतर बन रहे हैं।
पहला 20 मिनट आपकी स्पिरिचुअलिटी की केयर करेगा, आपकी अंतरात्मा की केयर करेगा। दूसरा 20 मिनट आपके शरीर की देखभाल करेगा और तीसरा 20 मिनट आपके दिमाग को अपग्रेड करेगा। और ये वन HOUR OF POWER आपके जीवन में क्रांति ला देगा। मेरा यकीन कीजिए, क्रांति ला देगा। क्योंकि वीआईपी अटेंड करने के बाद मैंने सैकड़ों लोगों के जीवन में इस सिद्धांत की वजह से क्रांति आते हुए देखा है, खुद देखा है। तो आप एन HOUR OF POWER, एक जीरो इन्वेस्टमेंट की चीज कल सुबह से शुरू कर सकते हैं। यदि आपने इसको टाला तो यकीन मानिए आगे आप इसको नहीं कर पाएंगे। शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू।